Hi friends, welcome back to our channel Delhi Bites. आज हम बनाने जा रहे हैं Chicken Jalfrezi, जो बनाना बहुत ही सिंपल है और खाने में बहुत डिलिशियस है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो रेसिपी को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को ज़रूर से क्लिक करें ताकि मेरी वीडियो आपको मिल सके अपलोड करते ही। तो शुरू करते हैं इसे बनाना। इसके लिए हमने तीन मीडियम साइज़ प्याज, दो टमाटर की प्यूरी, थोड़े से ग्रीन रेड बेल पेपर्स, थोड़ा सा अदरक फाइन स्लाइसेस किया हुआ, एट क्लोव्स गार्लिक के फाइन स्लाइसेस किए हुए और दो हरी मिर्च। अब हम आधा किलो बोनलेस थाई चिकन लेंगे। चिकन के छोटे छोटे पीस काटेंगे कुछ इस तरह से। अगर हम ये डिश थाई चिकन से बनाएंगे तो ये डिश और भी डिलीशियस लगेगी। सबसे पहले हम एक पैन लेंगे। पैन में टू टेबलस्पून ऑयल डालेंगे और उसे अच्छे से गर्म कर लेंगे। तेल के गर्म होने पर हम इसमें चिकन के पीसेस ऐड करेंगे। चिकन को रोस्ट हम तब तक करेंगे जब तक ये अपना कलर चेंज ना कर दे। अब हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। सबसे पहले दो चम्मच देगी मिर्च और आधा चम्मच हल्दी हम ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसको हम तब तक रोस्ट करेंगे जब तक ये ड्राई ना हो जाए और ये अपना ऑयल ना छोड़ दे। चिकन अब रोस्ट हो चुका है, इसे हम अलग बोल में रख लेंगे। फिर हम एक पैन लेंगे। पैन में दो चम्मच तेल डालेंगे। तेल के गर्म होने पर हम उसमें स्लाइस्ड गार्लिक, अनियन और अनियन के सॉफ्ट होने पर हम उसमें green red bell peppers add करेंगे। फिर हम इसमें टोमेटो प्यूरी ऐड करेंगे। प्यूरी के अच्छे से भूनने के बाद हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। सबसे पहले दो चम्मच देगी मिर्च, एक चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच नमक और पिंच ऑफ हल्दी ऐड करेंगे और इसे अच्छे से भून लेंगे। इसके अच्छे से भूनने के बाद हम इसमें रोस्टेड चिकन ऐड करेंगे। अब हम इसमें एक चम्मच चिकन मसाला, आधा चम्मच गरम मसाला और हाफ कप पानी ऐड करेंगे और अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें बारीक कटा हुआ धनिया, अदरक के फाइन स्लाइसेस और हरी मिर्च डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे। इसे हम दो मिनट के लिए कवर करके पकाएंगे। दो मिनट के बाद Chicken Jalfrezi रेडी हो जाएगा। आप देख सकते हैं कि ये देखने में बहुत ही डिलीशियस लग रहा है और खाने में भी बहुत ही यमी है। ये हमारी one of the favourite recipes में से एक है। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आए तो लाइक कमेंट ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।